हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको शरीर का कोई भी अंग सुन्न हो जाने पर आपको क्या इलाज करना है वो ही बताएंगे। दोस्तों, हाथ पैर के सुन्न होने की सबसे सामान्य वजह है ऑक्सीजन की कमी। मतलब आपका जो अंग सुन्न पड़ रहा है वहां तक सही मात्रा में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती। ऐसा अक्सर काफी देर तक बैठे रहने या फिर एक साइड से सोने की वजह से होता है। एक साइड से ही सोने या फिर लेटने पर उस अंग की कोई नस दब जाती है तो ऐसा होता है। नस दबने पर उस अंग तक सही मात्रा में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती और दिमाग उस अंग को सही से संकेत नहीं भेज पाता या संकेत भेजना बंद कर देता है। दोस्तों, बहुत से मामलों में हाथ पैर का सुन्न हो जाना कोई बड़ी समस्या नहीं होती। ऐसी स्थिति में उस अंग को हिला डुलाकर या थोड़ी बहुत मालिश करके सुन्नपन को खत्म किया जा सकता है। दोस्तों, इसकी कई वजह हो सकती है। मधुमेह भी इसकी एक वजह हो सकती है। कंप्यूटर पर जब आप ज्यादा देर तक काम करते हैं तो उससे भी हमारा शरीर का कोई अंग सुन्न हो जाता है। कई बार सर्वाइकल पेन या बैक पेन की वजह से ऐसा होता है। अंदरूनी चोट लग जाए उसके बाद भी आपको ऐसा हो सकता है या फिर थायराइड बढ़ जाए उस स्थिति में भी आपका कोई अंग सुन्न हो सकता है। हृदय की बीमारी में भी ये आपको खतरा बन सकता है। दोस्तों, अधिक समय तक एक ही मुद्रा में बैठे रहने या लेटे रहने के कारण उस ओर की मांसपेशियां और रक्त वाहिनियां दब जाती हैं, जिसके कारण शरीर का वह भाग सुन्न हो जाता है। इसके अतिरिक्त रक्त की कमी, रक्त प्रवाह में बाधा और अंगों को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन न मिलने के कारण ये रोग पैदा हो जाता है। दोस्तों, शरीर का कोई भी विशेष अंग सुन्न हो जाने पर वहां पर हल्की हल्की झनझनाहट होती रहती है और कभी-कभी वो स्थान फड़कने भी लगता है। ऐसा महसूस होता है कि जैसे वहां पर सैकड़ों चींटियां एक साथ रेंग रही हैं। इसके बाद धीरे-धीरे वो स्थान सुन्न होता जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको इसी समस्या का हल बताएंगे। इस समस्या का हल बताने से पहले हम आपको बताएंगे कि हमारे पास चार नुस्खे हैं जिसका प्रयोग करके आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। इसमें दो प्रयोग हैं सेवन करने के और दो प्रयोग लगाने के। आप सेवन का कोई एक प्रयोग करें और साथ में लगाने वाला भी एक प्रयोग करें। उपचार है triphala चूर्ण में triphala चूर्ण यानी तीन फलों का चूर्ण, हरड़, बहेड़ा और आंवला, इन तीनों से मिलकर triphala चूर्ण बनता है। दोस्तों, triphala चूर्ण में थोड़ी सी कुटकी, कुटकी आपको किसी भी पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाएगी। थोड़ी सी कुटकी का चूर्ण मिलाकर चाटने से आपको बहुत लाभ मिलेगा। थोड़े ही दिन के प्रयोग से आपका अंग जो सुन्न हो गया है वो ठीक हो जाएगा। दूसरा प्रयोग, आंवला, पीपरमूल, बहेड़ा, शुद्ध भिलावा और छोटी पीपल, इनको समान मात्रा में लेकर काढ़ा बनाना है और काढ़ा बनाने के बाद शहद मिलाकर उसमें सेवन कर ले। ये रोग जल्दी ही ठीक हो जाएगा। कुछ ही दिनों के प्रयोग से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अब आपको दो प्रयोग लगाने के बताते हैं, इनमें से भी आप कोई एक कर सकते हैं। triphala के चूर्ण में थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाकर सुन हुई जगह पर लगा लें।
ऐसा करने से आपके जो अंग हैं वो ठीक से काम करने लग जाएंगे। इसका ही दूसरा प्रयोग, देवदारू, triphala चूर्ण, असगंध तीनों को गोमूत्र में अच्छी तरह पीस ले। पीस कर लेप करने से जहां भी आपका अंग सुन है उस पर लेप करने से आपका जो सुनपन वो ठीक हो जाएगा और कुछ ही दिनों में आपके अंग दोबारा से अच्छी तरह काम करने लग जाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसे भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।